आज हम बनाना सीखेंगे doormat डिजाइन। दो कलर में बनाएंगे हम, ग्रीन और येलो कलर में। ये 3.5 mm का मैंने क्रोशिया लिया। चलिए शुरू करते हैं। धागे को मैंने डबल करके लिया है। ये तीन प्लाई की ऊन है। doormat हमारा थोड़ा मोटा बनकर तैयार होगा। शुरू में हम चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार, टोटल चार चेन बनाएंगे। अब हम क्रोशिया को फर्स्ट वाले चेन से निकालेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। इसके बाद बनाएंगे तीन चेन, एक दो तीन। क्रोशिया को हम यहाँ से बीच से निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो बार बना लिया हमने, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। टोटल हमें दस बार बनाना है डबल क्रोशिया। अब हम इसमें दूसरा धागा लगाएंगे, दूसरे धागे से ही बनाएंगे हम स्लिप स्टिच, जोड़ देंगे। ग्रीन वाले को खींच देंगे पीछे से। शुरू में बनाएंगे तीन चेन, एक दो तीन। क्रोशिया को हम इसी जगह निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक ही जगह से हमने दो बार बनाया यहाँ पे। इसके बाद हम येलो वाले धागे को छोड़ देंगे, ग्रीन वाला धागा लेंगे, ग्रीन वाले धागे से बनाएंगे। आगे वाली स्टिच में निकालेंगे क्रोशिया को। येलो वाले धागे को हमें साथ में लेना है, छोड़ना नहीं है पीछे, साथ में लेके चलना है इसको। एक ही जगह से बनाएंगे हम दो बार डबल क्रोशिया। अब बनाएंगे हम येलो वाले से, ग्रीन वाले को साथ में लेके चलेंगे। सेम स्टिच में बनाएंगे हम दो बार डबल क्रोशिया। अब बनाएंगे हम ग्रीन वाले धागे से, आगे वाली स्टिच में निकालेंगे क्रोशिया को। देखिए ऐसे बनाते हुए जाना हमें, ऐसे बनाते हुए दूसरा राउंड पूरा कर लेंगे। पूरा करके दिखाती हूँ। देखिए दूसरा राउंड बनाते हुए हम लास्ट में आ गए हैं। नीचे वाले में हमने दस बार बनाया डबल क्रोशिया, ऊपर वाले में मैंने बीस बार बनाया। अब हम स्लिप स्टिच बनाएंगे। ग्रीन वाले धागे को हमें साथ में लेना है, स्लिप स्टिच बना देंगे, धागे को खींच देंगे पीछे से। अब बनाएंगे तीन चेन, एक दो तीन। क्रोशिया को हम इसी जगह निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद बनाएंगे हम आगे वाले स्टिच में यहाँ पे हमारे तीन डबल क्रोशिया बने हैं। अब हम ग्रीन वाले धागे से बनाएंगे, येलो वाले को साथ में रखेंगे। यहाँ पे निकालेंगे क्रोशिया को। एक ही जगह से दो बार बनाना है पहले वाले स्टिच में। इसके बाद बनाएंगे हम आगे वाले स्टिच में डबल क्रोशिया। देखिए यहाँ पे हमारे तीन तीन स्टिच बनते हुए जाएंगे। ऐसे बनाते हुए हम तीसरा राउंड पूरा करेंगे। पूरा करके दिखाते हैं। तीसरा राउंड बनाते हुए हम लास्ट में आ गए हैं। अब हम क्रोशिया को यहाँ से निकालेंगे, जो शुरू में तीन चेन बनाई है, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। अब हम चौथा राउंड शुरू करेंगे। शुरू में तीन चेन, एक दो तीन, तीन चेन हमें हर राउंड में बनाकर तैयार करनी है। अब हम क्रोशिया को इसी जगह निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद हम आगे वाले स्टिच में निकालेंगे क्रोशिया को, फिर से निकालेंगे नेक्स्ट में, डबल क्रोशिया बनाएंगे। ग्रीन वाला धागा हमारा साथ में चलेगा। अब हम येलो वाले धागे को लेंगे। यहाँ पे हमें फर्स्ट वाली स्टिच में एक ही जगह से दो बार बनाना है डबल क्रोशिया। इसके बाद बनाएंगे हम एक एक बार डबल क्रोशिया। देखिए यहाँ भी हमने दो बार बनाया, फिर एक एक बार बनाया, यहाँ दो बार बनाया, फिर एक एक बार बनाया। अब हम येलो वाले धागे से बनाएंगे। एक ही जगह से हमें दो बार बनाना है सेम स्टिच में। ऐसे बनाते हुए हम चौथा राउंड पूरा कर लेंगे। देखिए चौथा राउंड बनाते हुए हम लास्ट में आ गए हैं। अब हम क्रोशिया को यहाँ से निकालेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे। ग्रीन वाले धागे को खींच देंगे थोड़ा। शुरू में बनाएंगे तीन चेन, एक दो तीन। यहाँ हमें फर्स्ट वाले स्टिच में एक ही जगह से बनाना है दो बार। इसके बाद बनाएंगे हम आगे वाले स्टिच में, फिर से नेक्स्ट में निकालेंगे, एक बार और बनाएंगे डबल क्रोशिया। देखिए यहाँ हमने एक ही जगह से दो बार बनाया, फिर तीन बार हमने सिंगल बनाया डबल क्रोशिया। अब हम ग्रीन वाले धागे से बनाएंगे।
सेम स्टिच में निकालेंगे क्रोशिया को। ऐसे ही बनाते हुए हम पांचवा राउंड पूरा करेंगे। ऐसे ही हमारी कली बढ़ती हुई जाएगी। नीचे हमने दो बार बनाया, फिर ऊपर वाले में मैंने तीन बार बनाया डबल क्रोशिया, फिर चार बार, फिर पांच बार। ऐसे ही हमारा एक एक हर राउंड में डबल क्रोशिया बढ़ता हुआ जाएगा जाएगा। सेम ऐसा ही बनेगा, पूरा करके दिखाती हूँ। doormat बनाते हुए हम लास्ट में पहुँच गए हैं। अब हम यहाँ से स्लिप स्टिच निकालेंगे, धागे को काटेंगे। जो भी पीछे धागा है इसमें गांठ लगा देंगे। देखिए doormat हमारा बनकर तैयार हो गया है। यहाँ से बनाते हुए यहाँ तक मैंने इक्कीस राउंड कंप्लीट किए हैं। इसको बनाने में दो सौ ग्राम ऊन लगी है। Thank you दोस्तों वीडियो को पूरी देखने के लिए। अब मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए।